कॉंगर सद्यक्ष राहूल गांधी ने नागपूर में एक जनसभा को संबोधित किया जहां प्रधानमंदी नरेंदर मोधी का नाम लिये बिना ही उन पर निशाना साधा उन्होंने राफेल मामले की और इशारा करते हुए कहा कि चुनाओ के बाद इसकी जाच की जाएगी और साथी आपको बताते कि उन्होंने कहा कि किसी भी मजदूर के घर के बाहर चौकिदार नहीं होता झाल